मैं हूं प्रभजोत कौर और आप देख रहे हैं FilmiBeat. बीते एपिसोड में देखा गया कि Bigg Boss ने Ticket To Finale के लिए रैंकिंग टास्क इंट्रोड्यूस किया। इस टास्क में Contestants को आपसी सहमति से एक दूसरे को नंबर वन से लेके नंबर सिक्स तक रैंक करना था। पहले नंबर पर बैठने वाले Contestants को दूसरों की तुलना में अधिक फायदा मिलता। पूरे सीजन के लिए नॉमिनेटेड हुए रोहन को Bigg Boss ने इस टास्क का संचालक बनाया। टास्क शुरू होते ही मनु, Lopa, बानी और मनवीर ने क्लेम किया कि पहला स्थान वो ही डिजर्व करते हैं। वहीं नितिभा ने अपने लिए तीसरा स्थान चुना। इसके बाद बानी दूसरे स्थान पर जाकर बैठ गई। बानी दूसरा स्थान चुनने की अपनी वजह बता रही होती हैं, लेकिन इस दौरान Lopa बीच में बोलने लगी और बानी पर कमेंट भी किया। इसके अंदर दोनों के बीच बहस भी हो गई। इसके बाद मनवीर, मनु और Lopa पहले स्थान के लिए बहस करने लगे। बाद में Lopa ने पहला स्थान ले लिया और फिर मनु, मनवीर और मोना चौथा, पांचवा और छठा स्थान अपने लिए चुना। टास्क के बाद लोपामुद्रा ने मनु और रोहन से कहा कि उसे लगता है कि वो नंबर एक पर रहना डिजर्व करती हैं और उनके हिसाब से बानी को 6th Rank पर होना चाहिए। बाद में मनु, मनवीर, नितिभा, मोना और बानी Lopamudra के बर्ताव पर चर्चा करने लगे कि उन्हें लगता है कि बाकी सब उनके सामने कुछ नहीं है। मनु ने कहा कि वो बिगड़ चुकी हैं क्योंकि पहले राहुल और अब रोहन उनकी हर सही गलत बात में उनका साथ देते हैं। वहीं बानी ने कहा कि रोहन समझदार है, लेकिन Lopa की संगति की वजह से ऐसे हो गए हैं। वहीं बाद में नितिभा ने कहा कि बानी और लोपामुद्रा में से किसी एक को चुनना होगा तो वो बानी को चुनेंगी। फिलहाल ये तो रहा Ticket To Finale का पहला टास्क। Bigg Boss में और क्या-क्या होने वाला है इसका खुलासा मैं करती रहूंगी। इस वीडियो में बस इतना ही। बॉलीवुड और टेलीविजन की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए FilmiBeat.